Hi guys, welcome to mummy's kitchen. ये हमने वाल को अच्छे से साफ़ कर लिया है। वाल के बीज हमने साइड में कर दिया और उसकी जो पत्तियाँ हैं वो हम ले लेंगे। उसमें थोड़े से से डाल देंगे हम बीज को। और हमने रख लिया है कुकर हो गया है गरम, डाल दिया है दो चम्मच तेल और डाल देंगे इसमें एक चम्मच भर के जीरा, कड़ी पत्ता, चार, दस, बारह कड़ी पत्ता और कोतमीर और लहसुन अदरक का ठेसा हमने इसमें डाल दिया है। मिर्चियों को चार पाँच मिर्चियों को बीच में से चीर लगा के डाल दिया और दो बड़े प्याज हमने इसमें कटिंग करके डाल दिया है, ठीक है। डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। और हमने ये जो सेंगे के पत्तियों को छील के रख दिया था वाल की सब्ज़ी, बस हम थोड़े से बीज इसमें डाल देंगे और बाकी के सारे पत्तियों को हम डाल के कुकर में अच्छा मसालों के साथ भून लिया है हमने इसको। तेल में अच्छे से भून लेंगे इसको। और अच्छे से भूनने के बाद हम डाल देंगे एक बड़ा टमाटर इसमें बीच में से कटिंग करके स्लैक्स टाइप के और डाल देंगे हल्दी और डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। सब आधा चम्मच हमने इसमें लाल मिर्च डाल दिया है। हम डाल देंगे दो चम्मच भर के शेजवान चटनी, ठीक है। दो चम्मच हमने इसमें शेजवान चटनी डाल दिया है और डाल के हम कर देते हैं अच्छे से मिक्स। हमने आधा चम्मच इसमें गरम मसाला भी डाल दिया है पिसा हुआ और इसको अच्छे से कर देते हैं मिक्स। देखो अच्छे से कर दिया मिक्स। अभी हम इसमें डाल देते हैं जो हमने दो कटोरी चावल हमने धो के रखा हुआ है, हमने उसको भिगा के रख दिया था दस मिनट के लिए। तो बस दो कटोरी को हमने तीन कटोरी पानी डाल दिया है क्योंकि हमने इसको भिगा के रखा था, ठीक है। तो बस तीन कटोरी पानी इसमें डाल के अच्छे से कर दो मिक्स और थोड़ा सा नमक हम इसमें और डाल देंगे चावल के हिसाब से भी, क्योंकि हमने पहले भी नमक डाला है सब्जियों के और कांदे के हिसाब से, तो हम थोड़ा सा नमक और डाल देंगे और तीन कटोरी पानी हम इसमें डाल देंगे, ठीक है। बस हम इसको लगा देते हैं ढक्कन और इसको छोड़ देते हैं, एक दो दो ही सीटी लेंगे हम इसमें, ठीक है। चलो ढक्कन लगा के हम छोड़ देते हैं इसको, बस दो ही सीटी लेना है, ज़्यादा नहीं। दो सीटी होने के बाद हम इसको खोल देते हैं, एकदम मस्त खुशबू आ रही है। हमने सारे मसाले डाल दिया था, गरम मसाला भी हमने डाल दिया था, इसमें आपको दिखाया नहीं, ठीक है। गरम मसाला और पुलाव मसाला हमने इसमें थोड़ा सा डाल दिया था और ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बन गया है, ठीक है। देखो हम डाल सकते हैं इसमें सेंगा वेंगा जो भी डाल के हम बनाओ तो बहुत ही टेस्टी मज़ेदार ये वाल की वाल वाला पुलाव बन गया है। तो चलो कर लेते हैं सर्व और दिखाते हैं आपको कितना मज़ेदार है और कितना टेस्टी, इसका कलर भी कितना प्यारा आया है, ठीक है। तो हमने इसमें एक्स्ट्रा शेजवान चटनी डालने से ये ज़्यादा ही टेस्टी बन गया है। तो चलो मिलते हैं कुछ टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।